नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार आपके अपने चैनल डिजिटल मशीनिस्ट में। दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही खास रहने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Machinist Second Year वालों के लिए यह जो सिलेबस चेंज हुआ है वह क्या क्या चेंजेस हुआ है, आपका सिलेबस क्या है, इसके बारे में हम आज डिटेल में जानकारी लेने वाले हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि अभी क्यों हम सिलेबस बता रहे हैं, क्योंकि देखिए हमने सेकेंड ईयर की थ्योरी के कुछ क्लासेस प्रोवाइड किए हैं, उसमें जो है आपका रिस्पांस अच्छा देखने को मिल रहा है। इसलिए हम चाहते हैं कि आपको जो है सिलेबस के बारे में भी पता होना चाहिए, यानी जो भी आप पढ़ने वाले हैं उसके बारे में अगर आपको नॉलेज होगी, उसके जो भी टॉपिक्स है वह अगर आपको मालूम रहेंगे तो आपको जो है पढ़ने में आसानी होगी। और एक महत्वपूर्ण बात क्या है, दो हज़ार चौबीस की जो सी बी टी एग्ज़ाम है उसमें हमने देखा कि अलग अलग ट्रेड के जो भी कैंडिडेट है वही टॉपर लिस्ट में आए हुए हैं। हमारे मशीनिस्ट के यहाँ पर एक भी कैंडिडेट जो है देखने को नहीं मिला है। इसके पीछे की वजह क्या है, तो देखिए यहाँ पर इसके पीछे की वजह जो है, यहाँ पर मशीनिस्ट कैंडिडेट के लिए यानी मशीनिस्ट ट्रेड के लिए कोई भी यहाँ पर वीडियोज़ नहीं बनाता है, सिर्फ और सिर्फ डिजिटल मशीनिस्ट को छोड़कर। इसलिए आप अभी से इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पर सेट कर दीजिए। हमने आपको बताया है कि कैसे आपको पढ़ाई करनी है और किस तरीके से आगे बढ़ना है, सब कुछ जानकारी हमने आपको दी है। और आज के इस वीडियो में हम सिलेबस के साथ साथ आपको सी बी टी एग्ज़ाम में किन बातों का ध्यान रखना है और आपको कैसे तैयारी करना है, और अगर आपने और अच्छी तैयारी करनी है तो वो कैसे कर सकते हैं, वह भी आज के इस वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है। इसलिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए यह जो सिलेबस है यह कुल ट्वेल्व हंड्रेड आवर्स का यहाँ पर जो है सिलेबस है, मतलब बारह सौ घंटे का यह पूरा सिलेबस है। यह N S Q F level four का सिलेबस है। पहले जो है N S Q F level five का सिलेबस था, अभी जो है फोर का सिलेबस चालू है। अभी देखिए आप सोच रहे होंगे कि इसमें क्या क्या चेंजेस हुए हैं, तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा मेजर चेंजेस तो नहीं हुए हैं, सिर्फ प्रैक्टिकल में जो है यहाँ पर थोड़े बहुत चेंजेस हुए हैं। यहाँ पर हम सब कुछ जानकारी और सिलेबस भी देखने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि यहाँ पर सेकेंड ईयर वालों के लिए क्या क्या और कौन से टॉपिक दिए गए हैं।
दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हम आपको कुछ बातें बता देना चाहते हैं। दोस्तों हमने ऑलरेडी यहाँ पर दो हज़ार बाईस के लिए, दो हज़ार तेईस के सीबीटी एग्ज़ाम के लिए हमने ऑलरेडी आपके लिए जो है यहाँ पर निमी के क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। अगर आपने वह नहीं देखे हैं तो वह जाके प्लेलिस्ट देख लीजिए, क्योंकि उसी में से आपको जो है दो हज़ार चौबीस के लिए क्वेश्चन आने वाले हैं। और जो महत्वपूर्ण क्या है कि दो हज़ार चौबीस के लिए कुछ छात्रों के मन में डाउट है कि यहाँ पर जो क्वेश्चन आने वाले हैं वह बुक से भी आ रहे हैं, तो उसके लिए हम दो हज़ार चौबीस के लिए अलग यहाँ पर जो है तैयारी करवाने वाले हैं। जब आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तब आपको पता चलेगा कि यहाँ पर दो हज़ार चौबीस के लिए कितनी बेहतरीन आपकी तैयारी हो जाएगी। आपको पता भी नहीं चलेगा और यहाँ पर आपकी जो तैयारी है पूरी की पूरी हो जाएंगी। हम इसको यहाँ पर दावे के साथ कह सकते हैं। और महत्वपूर्ण क्या है इसमें, आपका जो यहाँ पर पहला टॉपिक है टूल और कटर ग्राइंडर मशीन, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर क्या क्या है आपका, सी एन सी है, गेजेस है, फिर मेंटेनेंस है, फिर बेसिक इलेक्ट्रिसिटी है, कैम एंड फॉलोअर्स है। यह सब कुछ जो टॉपिक्स है इन सब के बारे में आपको जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों आप जो है यहाँ पर हमारे साथ बने रहिए। देखिए यहाँ पर यहाँ से जो है आपका सिलेबस चालू होता है। कहाँ से चालू होता है आपका सिलेबस, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यह जो ग्राइंडिंग है यहाँ से जो है आपका सिलेबस चालू होता है। देखिए सरफेस ग्राइंडर, सिलेंड्रिकल ग्राइंडर, उसके part, introduction, construction, type of specification, safety, different method of cylindrical grinder, मतलब पूरी जानकारी आपको जो है ग्राइंडिंग मशीन के बारे में यहाँ पर होनी चाहिए। उसके बाद क्या आता है, उसके बाद देखिए यहाँ पर geometrical tolerance, symbol, different type of micrometers, उसके पार्ट्स, बोर डायल गेज, यहाँ पर एक एक पॉइंट आप इसे पढ़ सकते हैं। और यह जो यहाँ पर पीडीएफ है हम आपको टेलीग्राम ग्रुप पर या व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज देंगे, वहाँ से आप क्या कीजिए, डाउनलोड कीजिए। देख सकते हैं यहाँ पर आप।
बहुत ही महत्वपूर्ण। यहाँ पर देखिए महत्वपूर्ण क्या है और एक personal safety, safe material holding and safe machine operation on C N C turning centre. मतलब यहाँ पर जो है सी एन सी मशीन के ऊपर आपको कैसे जॉब क्लैम्प करना है, कैसे वहाँ पर टर्निंग करनी है, कितनी फीड लगानी चाहिए, रफ कट के लिए कितना लगाना चाहिए, फिनिश कट के लिए कितना यहाँ पर कट लगाना चाहिए, यह सब जो है आपको एक्यूरेसी में काम करना है। और यहाँ पर आपको पूरा जो है यहाँ पर सीखना है, उसके पार्ट क्या होते हैं, उसका प्रोग्रामिंग कैसे होता है, सब कुछ आपको जो है यहाँ पर सीखना है। देख सकते हैं यहाँ पर देखिए programming sequence format different codes and words, I S O G code और एम कोड। देखिए जी कोड क्या होते हैं और एम कोड क्या होते हैं। जी कोड को यहाँ पर प्रिपरेटरी फंक्शन कहा जाता है और एम कोड को यहाँ पर मिसलेनियस फंक्शन कहा जाता है। देखिए जी कोड जो है यहाँ पर कटिंग के लिए यूज करते हैं और यहाँ पर एम कोड जो है मशीन के पार्ट की मूवमेंट करने के लिए, जैसे कि coolant on, coolant off, spindle on, spindle off, spindle clockwise, spindle anti clockwise direction में घुमाने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल के लिए हम आपको बता देते हैं, एम जीरो थ्री जो है यहाँ पर spindle clockwise, M zero four जो है यहाँ पर spindle anti clockwise, M zero five जो है यहाँ पर spindle stop, M zero eight जो है यहाँ पर coolant on, M zero nine जो है यहाँ पर कूलेंट ऑफ के लिए यूज करते हैं। वैसे ही G code G zero one जो है यहाँ पर किस लिए यूज करते हैं, तो लीनियर इंटरपोलेशन के लिए। जी जीरो जीरो जो है यहाँ पर रैपिड ट्रैवर्स के लिए, जी जीरो टू जो है यहाँ पर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यहाँ पर रेडियस करने के लिए, जी जीरो थ्री जो है यहाँ पर किस लिए एंटी क्लॉकवाइज रेडियस के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग मोड्स भी होते हैं, jog mode, M D I mode, M P G mode, edit और मेमोरी। यहाँ पर जोग मोड का यूज़ करके जो है हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर मैनुअली जो है यहाँ पर उसको मूवमेंट कर सकते हैं। यह जो है पूरा आपको सीखना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत सारी नॉलेज आपको मिलने वाली है। यहाँ पर देख सकते हैं C N C, V M C, centreless machine, बहुत सारी यहाँ पर उसकी प्रोग्रामिंग कैसी होती है क्या नहीं, हमने यहाँ पर आपको बता दिया है कि क्या क्या सिलेबस में है क्या क्या नहीं है, सब कुछ आपको जो है यहाँ पर सीखना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं C N C, V M C machine elements, their function, bed, chuck, auto tool changer. देखिए यहाँ पर जो ऑटोमेटिक टूल चेंजर होता है, लेथ मशीन यानी सी एन सी मशीन का जो ऑटोमेटिक टूल चेंजर होता है उसे क्या कहते हैं, उसे टरेट कहते हैं। क्या कहते हैं, टरेट कहते हैं। और जो यहाँ पर वी एम सी का टूल चेंजिंग होता है यानी A T C automatic tool changing system, उसको क्या कहते हैं? उसको टूल मैगजीन कहते हैं। क्या कहते हैं? टूल मैगजीन कहते हैं। यह आपको ध्यान में रखना होगा। यह बड़ा डिफरेंस है दोनों में। देखिए बहुत सारी नॉलेज है यहाँ पर लेने के लिए। अब आते हैं वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस। देखिए इसका भी सिलेबस बदल गया है। आपको क्या क्या सीखना है क्या क्या नहीं, हमने आपको यहाँ पर ट्रेड थ्योरी में क्या क्या यहाँ पर सीखना है यह तो बता दिया। अब यहाँ पर देखते हैं डब्ल्यू सी एस में आपको क्या क्या पढ़ना है। देख सकते हैं पहला जो टॉपिक है वह क्या है, demonstrate basic mathematical concept and perform practical operation. क्या क्या है यहाँ पर आप देख सकते हैं। Understand and explain basic science in field on of study included simple machine. जैसे कि आप यहाँ सब पर देख सकते हैं यह महत्वपूर्ण टॉपिक है। Mass, weight, density, speed, velocity, heat treatment, temperature, यह जो है महत्वपूर्ण टॉपिक्स है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिलेबस में। देखिए ये भी यहाँ पर टॉपिक आपको मैथमेटिक्स में देखने को मिलते हैं। Unit, fraction, material science, mass, weight, volume और डेंसिटी हमने आपको अभी भी बताया। Speed and velocity, work, power and energy, यह जो है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं। इसके ऊपर जो है एग्ज़ाम पूछे जाते हैं, एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हीट ट्रीटमेंट हो गया आपका, बेसिक इलेक्ट्रिसिटी, मेंसुरेंस, ट्रिग्नोमेट्री, यह जो है यहाँ पर डब्ल्यू सी एस के जो है टॉपिक्स है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग में आपको क्या क्या पढ़ना है। देख सकते हैं पहला जो है यहाँ पर क्या क्या है इंजीनियरिंग ड्राइंग में आप देख सकते हैं। Conversation, viewing of engineering drawing sheet, engineering instrument आपको देखना है यहाँ पर क्या क्या है। फिर फ्री हैंड ड्राइंग, यह तो पहले जो है यहाँ पर इंजीनियरिंग ड्राइंग में जो है आपको फ्री हैंड में front view, top view, side view, यह सब यहाँ पर निकालना पड़ता था। फ्री हैंड स्केच होते थे, हमने भी यहाँ पर ड्राइंग में सीखा है। लेकिन अभी क्या है आपको जो है सिर्फ छः क्वेश्चन और बारह मार्क के लिए यहाँ पर वह सी बी टी एग्ज़ाम में ऑनलाइन दिया है, इसलिए यहाँ पर आपको जो है सिर्फ पढ़ना है, इसका कोई आपको ड्राइंग निकालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन दिमाग तो यहाँ पर भी आपको लगाना पड़ेगा, तभी जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं और यहाँ पर अच्छे अंकों से पास हो सकते हैं। देखिए, महत्वपूर्ण जाते जाते हम आपको एक बात बता देना चाहते हैं कि महत्वपूर्ण क्या है। हमने आपको बताया कि यहाँ पर यह जो है सिलेबस अभी ख़त्म हो चुका है। अभी यहाँ पर महत्वपूर्ण क्या है, आपको आगे क्या क्या पढ़ना है और क्या क्या नहीं। देखिए, सी बी टी एग्ज़ाम दो हज़ार चौबीस के लिए आपको जो है यहाँ पर सबसे पहले निमी के क्वेश्चन पूरे याद करने हैं। उसके बाद आपको जो है ट्रेड थ्योरी का यहाँ पर मतलब इसके साथ साथ में बुक भी पढ़ना है, बुक से भी यहाँ पर आपको नॉलेज लेनी चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, हमने जो यहाँ पर पहले से ही ऑलरेडी निमी के क्वेश्चन के ऊपर वीडियोस बनाए हैं, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से जाके पूरे वीडियोस देखिए। यहाँ पर यह वीडियो देखने के बाद आपको जो है आइडिया लग जाएगा कि आपको क्या पढ़ना है, कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और उसके बाद हम यहाँ पर दो हज़ार तेईस के कुछ हमारे पास मॉड्यूल पेपर भी है, उसका जो है हम यहाँ पर पूरा एनालिटिक्स यहाँ पर आपको बताने वाले हैं। उससे क्या होगा कि आपको पता चलेगा कि पिछले साल जो है यहाँ पर कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, यानी आपकी जो है यहाँ पर तैयारी हो जाएगी। और महत्वपूर्ण क्या है, जो भी यहाँ पर हम क्वेश्चन बताएंगे उसका जो है पूरा का पूरा यहाँ पर एनालिटिक्स करेंगे, इसलिए जो है आप हमारे चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहिए। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पर सेट कर दीजिए। और एक महत्वपूर्ण बात क्या है, यह वीडियो जो है अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि यहाँ पर अगर आप यहाँ तक रुके हैं तो हमें पता है कि आप इसे ज़रूर शेयर करेंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।